हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ब्रजेश कुमार साहू और Brijesh Classes के इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम करंट अफेयर्स का मतलब जुलाई 2020 के करंट अफेयर्स का पार्ट वन देखेंगे। मैं आपको जुलाई के करंट अफेयर्स दो पार्ट में कराऊंगा, इस उसका पार्ट वन है, नेक्स्ट वीडियो में इसका पार्ट टू अपलोड किया जाएगा। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें। चलिए आज का वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, लालजी टंडन का निधन हो गया है। ठीक, ये जुलाई के सारे करंट अफेयर्स हैं। ठीक, तो लालजी टंडन का निधन हो गया है, वह किस राज्य के राज्यपाल रहे? तो देखिए लालजी टंडन का निधन जो हो गया वो इक्कीस जुलाई को हुआ था। लालजी टंडन का निधन, यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट कि लालजी टंडन जी का निधन इक्कीस जुलाई को हो गया था। एक जुलाई तक वे एमपी के राज्यपाल रहे, मतलब मध्य प्रदेश के राज्यपाल एक जुलाई तक रहे। उसके पश्चात उन्हें एक जुलाई के बाद उनका स्वास्थ्य खराब हो जाने के कारण उन्हें अस्पताल में ले जाया गया था। ठीक, तो 21 जुलाई को उनकी मृत्यु हो गई थी। इससे पहले मतलब कि वे बिहार के भी अट्ठाईसवें राज्यपाल रह चुके हैं। ठीक, बिहार के भी अट्ठाईसवें राज्यपाल रह चुके हैं। यह है उनके बारे में इम्पोर्टेंट पॉइंट। तो देखिए वे किस राज्य के राज्यपाल रहे जब उनका निधन हो गया? Madhya Pradesh. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब वो मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे। ठीक, जब उनका निधन हुआ। आपका सेकेंड ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? ठीक, मतलब कब मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो है वो आपका मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है आपका उनतीस जुलाई को। ठीक, कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को। तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके बारे में हम देखते हैं। देखिए 2018 में जनगणना हुई थी बाघों की संख्या की भारत में, ठीक ना। तो 2018 की जनगणना में भारत में कुल उनतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। ठीक, 2011 की 2018 की जनगणना के अनुसार। और सबसे ज्यादा बाघ कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। सबसे ज्यादा बाघ है मध्य प्रदेश में। हाँ, तो देखिए बाघों के संरक्षण के लिए सन उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था। ठीक, बाघों के संरक्षण के लिए सन उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था। और देखिए तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में बाघों की संख्या, बाघों की आबादी सबसे अधिक है? तो मैंने आपको बताया कि बाघों की संख्या सबसे अधिक कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ठीक, पहले भी बताया अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस में कि बाघों की संख्या सबसे अधिक है मध्य प्रदेश में, जो कि अभी जारी रिपोर्ट 2018 के अनुसार पर्यावरण मंत्रालय द्वारा रिपोर्ट के अनुसार है। तो Madhya Pradesh option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा चौथा क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन है, देखिए हाल ही में काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र में तीसरे रिएक्टर काकरापारा थ्री का परिचालन शुरू किया गया। काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो मैं आपको सबसे पहले काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र के बारे में बताता हूं। तो देखिए काकरापारा एटॉमिक पावर स्टेशन, ठीक, ये क्या है? देखिए काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात के सूरत शहर से 80 किलोमीटर दूर ताप्ती नदी के किनारे बसा है। कहाँ बसा है? गुजरात के सूरत शहर से 80 किलोमीटर दूर ताप्ती नदी के किनारे इस संयंत्र की स्थापना की गई है, ठीक। और ये संयंत्र विद्युत उत्पादन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मतलब इस संयंत्र का उपयोग क्यों किया गया है? इस संयंत्र का उत्पादन इसलिए किया गया है, विद्युत उत्पादित करने के लिए इस संयंत्र को स्थापित किया गया है, ठीक। और तीसरा पॉइंट आपका बता दिया जाए तो हाल ही में काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र में 700 मेगावाट क्षमता के तीसरे रिएक्टर, ठीक, जो काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है उसमें 700 मेगावाट क्षमता के तीसरे रिएक्टर काकरापारा थ्री का परिचालन शुरू हुआ है, ठीक, काकरापारा थ्री का परिचालन शुरू हुआ है। और देखिए इस प्लांट का विकास कौन किया है? जो काकरापारा थ्री रिएक्टर है, ठीक ना, काकरापारा थ्री करके के ए डबल पी है, के ए डबल पी थ्री उसको बोलते हैं काकरापारा थ्री रिएक्टर। तो देखिए K A double P three reactor है, उसका विकास किया गया है nuclear power corporation of India के द्वारा, जिसका हाफ नाम क्या है? N P C I L. Half नाम है, देखिए हाफ नाम है N P C I L, ये है आपका हाफ नाम N P C I L, जिसका फुल फॉर्म होता है nuclear power power corporation of India. इसने इस काकरापारा थ्री रिएक्टर का विकास किया है, ठीक। और जो काकरापारा थ्री रिएक्टर है, चौथा पॉइंट में देखिए, काकरापारा थ्री रिएक्टर देश का सबसे बड़ा हैवी वाटर रिएक्टर है, ठीक, सबसे बड़ा मतलब हैवी वाटर रिएक्टर है। और इससे पहले इससे पहले 500 मेगावाट का रिएक्टर था, जो कि कहाँ था? वाटर रिएक्टर 500 मेगावाट का इससे पहले वाटर रिएक्टर था, जो कि महाराष्ट्र के तारापुर में था। कहाँ था? महाराष्ट्र के तारापुर में था। और मैं आपको बता दूं कि ये जो काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है उसमें इससे इस मतलब काकरापारा थ्री रिएक्टर का यूज किया गया है 2020 में, देखिए। और इससे पहले सबसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी, तब इसमें 220 मेगावाट, जब इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी तो इसमें 220 मेगावाट के मतलब कि रिएक्टर लगे हुए थे। और फिर उन्नीस सौ पंचानवे में फिर दूसरे रिएक्टर का परिचालन किया गया था, वो भी 220 मेगावाट का था, ठीक। तो इतने दिनों बाद 2020 में 700 मेगावाट का काकरापारा थ्री रिएक्टर का परिचालन किया गया है। ये है काकरापारा ऊर्जा संयंत्र के बारे में, ठीक। अब हम देखते हैं क्वेश्चन। देखिए हाल ही में काकरापारा ऊर्जा संयंत्र में तीसरे रिएक्टर जो काकरापारा थ्री का परिचालन शुरू किया गया है, वो वह मतलब काकरापारा ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो राज्य में स्थित है आपका गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात में, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, काकरापारा थ्री का विकास किसके द्वारा किया गया है? तो हमने अभी देखा एनपीसीआईएल के द्वारा इसका विकास किया गया है, ठीक, एनपीसीआईएल के द्वारा इसका विकास किया गया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छठवां क्वेश्चन, काकरापारा थ्री, ठीक, के डबल पी थ्री रिएक्टर को कितने मेगावाट क्षमता के साथ शुरू किया गया है? तो देखिए कितने मेगावाट क्षमता के साथ शुरू किया गया है, तो 700 मेगावाट क्षमता के साथ शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 700 मेगावाट क्षमता के साथ इसको शुरू किया गया है। अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वर्तमान में देश का सबसे बड़ा वाटर रिएक्टर है, मतलब काकरापारा ऊर्जा संयंत्र से सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तीन से चार क्वेश्चन, चार क्वेश्चन मैंने आपको बनाया है, ठीक। तो वर्तमान में देश का सबसे बड़ा वाटर रिएक्टर कौन है? काकरापारा थ्री वाटर रिएक्टर। देखिए अभी हमने देखा 700 मेगावाट का है, इससे पहले 220 मेगावाट तक के थे और महाराष्ट्र में था 500 मेगावाट तक का। तो काकरापारा थ्री सबसे बड़ा वाटर रिएक्टर है वर्तमान में, ठीक। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिचेम मेचिची किस देश के प्रधानमंत्री बने? तो हिचेम मेचिची जो है वो अभी वर्तमान में ट्यूनिसिया के प्रधानमंत्री बने हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ट्यूनिसिया के प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक। अब हमारा देखिए नौवां क्वेश्चन है, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में रमेश बाबू, ठीक ना, रमेश बाबू बोदू किस बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं? ठीक, किस बैंक के एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं? तो ये है करूर वैश्य बैंक के, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। करूर वैश्य बैंक, वैश्य बैंक के रमेश बाबू बोदी, बोदी सीईओ और एमडी बने हुए हैं, ठीक। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व हेपेटाइ हेपेटाइट दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व हेपेटाइट दिवस जो है वो मनाया जाता है आपका 28 जुलाई को। विश्व हेपेटाइट दिवस कब मनाया जाता है? 28 जुलाई को। अब मैं आपको बताता हूँ विश्व हेपेटाइट दिवस क्या होता है। देखिए विश्व हेपेटाइट दिवस मनाया जाता है 28 जुलाई को। देखिए इसके बारे में 28 जुलाई को मनाया जाता है और इस 2020 में जो 28 जुलाई को मनाया गया था उसका थीम क्या था? ठीक, तो उसका थीम था हेमेटाइ हेपेटाइट मुक्त भविष्य। क्या थीम था उसका? हेपेटाइट मुक्त भविष्य। 2020 का थीम हेपेटाइट मुक्त भविष्य था। और हेपेटाइट जो है, सॉरी यहाँ हेपेटाइट लिखा हुआ है, ठीक ना, यहाँ मिस्टेक है। हेपेटाइट में लीवर में सूजन की समस्या उत्पन्न होती है। हेपेटाइट एक बीमारी है, उसमें क्या होती है? लीवर में सूजन की समस्या उत्पन्न होती है होती है। और हेपेटाइट वायरस पांच प्रकार के होते हैं, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D व हेपेटाइट ई। मतलब hepatitis A, B, C, D व ई, ठीक है, पांच प्रकार के होते हैं। और इसके बारे में नेक्स्ट है डब्ल्यू, मैं आपको बता दूं कि सबसे खतरनाक जो हेपेटाइट होता है बीमारी, ठीक ना, वो होता है हेपेटाइट बी। हेपेटाइट बी में बीमारी सबसे खतरनाक होता है। और ये किस वायरस के कारण होता है? तो ये होता है हेपेटाइट बी वायरस के कारण। हेपेटाइट बी जो संक्रमण है वो होता है हेपेटाइट बी वायरस के कारण। और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार प्रतिवर्ष, ठीक ना, डब्ल्यू एच ओ जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार प्रतिवर्ष 9 लाख व्यक्ति हेपेटाइट बी संक्रमण के कारण मरते हैं। प्रतिवर्ष 9 लाख व्यक्ति हेपेटाइट बी संक्रमण के कारण मरते हैं, ठीक, हेपेटाइट बी संक्रमण के कारण मरते हैं, हेपेटाइट बी संक्रमण, क्योंकि ये सबसे खतरनाक संक्रमण है, ठीक। तो इसका हाफ नाम क्या हो जाएगा? हेपेटाइट बी संक्रमण का एच बी भी, क्या हो जाएगा? एच बी भी। आप हाफ नाम में हो जाएगा एच बी भी, मतलब हेपेटाइट बी वायरस, ठीक। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस राज्य ने घर घर राशन योजना को मंजूरी दी है? कौन सा राज्य घर घर राशन योजना को मंजूरी दिया है? वो है दिल्ली आपका, ठीक।
मतलब कोरोना काल में घर घर में राशन पहुँचाने की योजना बनाई है दिल्ली ने, दिल्ली सरकार ने। अब देखते हैं 20 जुलाई को प्रकाशित पुस्तक सॉन्ग ऑफ इंडिया के लेखक कौन है। तो 20 जुलाई को जो पुस्तक प्रकाशित की गई है, ठीक ना, उस सॉन्ग ऑफ इंडिया के लेखक है रस्किन बॉन्ड। कौन है? Ruskin Bond. Option number C correct answer है, रस्किन बॉन्ड। अब इनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए, रस्किन बॉन्ड जी को पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। रस्किन बॉन्ड जो है लेखक, ठीक ना, उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। और सॉन्ग ऑफ इंडिया जो उन्होंने किताब लिखा है उसमें क्या लिखा है उन्होंने, अपने 16 साल की उम्र से लेकर, अपने जीवन की 16 साल के उम्र से लेकर अपने लेखक बनने तक की कहानी को लिख, लिखा हुआ है उन्होंने। मतलब 16 साल की उम्र से लेकर लेखक बनने तक की कहानी को उन्होंने लिखा हुआ है सॉन्ग ऑफ इंडिया में, ठीक। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रोशनी नाडार मल्होत्रा, ठीक ना, किस IT company की चेयरपर्सन अर्थात अध्यक्ष नियुक्त हुई, ठीक। तो आपको बता दूं कि रोशनी नाडार मल्होत्रा जो है वो HCL technology, option number C में जो है HCL technology IT company है, उसी की चेयरमैन जिसको अध्यक्ष बोला जाता है नियुक्त हुई है। तो मैं इनके बारे में, इसके बारे में कुछ बता देता हूं आपको। देखिए, एचसीएल टेक्नोलॉजी मतलब जो ये एचसीएल टेक्नोलॉजी है इसके संस्थापक कौन है, मतलब इसकी स्थापना किसने किया है, तो उसकी स्थापना किए हैं शिव नाडार ने। कौन किए हैं? शिव नाडार मल्होत्रा ने। शिव नाडार मल्होत्रा। और शिव नाडार मल, मल्होत्रा की जो इकलौती बेटी हैं वो है आपका महिला रोशनी नाडार, ठीक। शिव नाडार की इकलौती मतलब शिव नाडार की संतान है रोशनी नाडार। तो शिव नाडार के बाद उन्होंने उसका चेयरपर्सन अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं, ठीक। और मैं आपको बता दूं देश की सबसे अमीर महिला है रोशनी नाडार, ठीक। भारत देश की सबसे अमीर महिला है रोशनी नाडार। सैंतीस हजार करोड़ की संपत्ति है उनके पास, सैंतीस हजार करोड़ की संपत्ति है उनके पास। और पहली महिला है जो कि IT company की हेड हैं, भारत की पहली महिला है, महिला है जो कि IT company की हेड हैं, ठीक। मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी की हेड हैं, नहीं तो अभी तक महिला हेड नहीं हुआ करती थी, ठीक। तो ये पहली है। तो देखिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत की सबसे अमीर महिला कौन है? तो मैंने अभी आपको बताया कि वर्तमान में भारत की सबसे अमीर महिला कौन है, रोशनी नाडार मल्होत्रा। कौन है? रोशनी नाडार मल्होत्रा, ठीक, ऑप्शन नंबर ए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पहले प्लाज्मा बैंक की शुरुआत किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुई? तो देश में मतलब कोरोना काल के कारण देश में प्लाज्मा बैंक की शुरुआत सबसे पहले हुई दिल्ली में। कहाँ हुई है? दिल्ली में। तो मैं आपको बता दूं प्लाज्मा बैंक की शुरुआत का कारण, ठीक। तो देखिए प्लाज्मा बैंक के खुलने से जो है, प्लाज्मा बैंक जब खुला, ठीक ना, प्लाज्मा बैंक के खुलने से कोरोना वायरस का इलाज में काफी वृद्धि हुई है। प्लाज्मा बैंक के खुलने से कोरोना वायरस के इलाज में काफी वृद्धि हुई है, मतलब तेजी से लोग ठीक होने लगे हैं।
और आपका कोरोना से ठीक हुए मरीज जो होते हैं वो चौदह से बीस दिन में अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। कोरोना से जो ठीक हुए मरीज होते हैं वो चौदह से बीस दिन में अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, पुस्तक सूरज कदे मरता नहीं को हाल ही में लॉन्च किया गया है, ठीक ना। पुस्तक एक है जो ए, मतलब जिसमें एक टॉपिक है, ठीक ना, शीर्षक, उसका नाम है सूरज कदे मरता नहीं। इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है, ठीक ना, वर्तमान में। इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं बलदेव सिंह। कौन है? इसके लेखक हैं बलदेव सिंह, ठीक। सूरज कदे मरता नहीं के लेखक है बलदेव सिंह। अब इसके बारे में बता दूं कि ये, ये पुस्तक मतलब किसके बारे में लिखा गया है, ठीक। तो प्रसिद्ध क्रांतिकारी उधम सिंह की, उधम सिंह के बारे में इस पुस्तक में लिखा हुआ है बलदेव सिंह ने। बलदेव सिंह जो हैं, ठीक ना, उन्होंने उधम सिंह के बारे में इस पुस्तक में लिखा हुआ है। और उनकी अट्ठाईसवीं पुण्यतिथि के अवसर पर, उनका जब अट्ठाईसवां पुण्यतिथि था उसी दिन उस उस पुस्तक को लॉन्च किया गया, ठीक। अट्ठाईसवीं पुण्यतिथि के अवसर पर उस पुस्तक को लॉन्च किया गया। बलदेव सिंह जी को 2011 में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ है, ठीक। बलदेव सिंह जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2011 में दिया गया है, ठीक। तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक, बलदेव सिंह ने लिखा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले public electric vehicle charging plaza का उद्घाटन कहाँ कहाँ किया गया है, ठीक। पहले पब्लिक इलेक्ट्रिक चार व्हीकल चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन किया गया है दिल्ली में। दिल्ली में ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दिल्ली में, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 नेल्सन मंडेला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, ठीक। तो मैं आपको पहले बता दूं नेल्सन मंडेला पुरस्कार क्या होता है। देखिए नेल्सन मंडेला पुरस्कार जो होता है उसको हर पाँच साल में दिया जाता है, ठीक। नेल्सन मंडेला पुरस्कार हर पाँच साल में दिया जाता है और उनको दिया जाता है जो मानवता की सेवा के लिए अपना सर्वस्व दान कर देते हैं। ऐसे व्यक्ति जो मनुष्य की मतलब मानवता की सेवा के लिए, ठीक ना, अपना पूरा जीवन समर्पित कर देते हैं, उनको दिया जाता है नेल्सन मंडेला पुरस्कार। और ये नेल्सन मंडेला पुरस्कार हर पाँच साल में दिया जाता है और इस पुरस्कार की स्थापना 2014 में हुई थी। इस पुरस्कार की स्थापना 2014 में हुई थी तथा पहली बार इसे दिया गया था 2015 में। पहली बार कब दिया गया था? 2015 में। मतलब 2020 में जो आपका ये नेल्सन मंडेला पुरस्कार दिया गया है वो सेकेंड बार दिया गया है, मतलब दूसरी बार दिया गया है, ठीक। पहली बार आपका 2015 में दिया गया था, अब सेकेंड बार दिया गया है 2014 में, ठीक। तो देखिए दो मतलब 2020 में, सॉरी 2020 में दिया गया है, ठीक। तो देखिए 2020 में किसे दिया गया है, तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोरिसाना काइट और मारियाना वर्दिनाइलिस। ये जो है मोरिसाना काइट और मारियाना वर्दिनाइलिस, इन्हें दिया गया है नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 में। तो मैं आपको इनका शॉर्टकट नाम याद करने का तरीका बताता हूँ, क्योंकि ये नाम तो इतना उटपटान है कि आप आसानी से याद नहीं रख सकते। तो देखिए आपको केवल याद रखना है मोरी, मारी, क्या याद रखना है? मारी। यदि आपने मारी याद रख लिया, ठीक ना, मारी याद रख लिया तो आपको पूरा याद हो जाएगा। ध्यान से देखिए, मोरिसाना कैट, इनमें भी, इसमें भी मारी छुपा हुआ है, ठीक, और इसमें भी मारी छुपा हुआ है। तो आप नेल्सन मंडेला पुरस्कार के विजेता 2020 के बस याद रखिए कि मारी, ठीक, तो मारी जिनके नाम में है वही है नेल्सन मंडेला पुरस्कार के विजेता, ठीक। अब हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कारगिल विजय दिवस की इक्कीसवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? ठीक, हाल ही में कारगिल विजय दिवस की इक्कीसवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? तो मैं आपको बता दूं कारगिल विजय दिवस, मैं आपको पहले कारगिल युद्ध के बारे में बताता हूं, ठीक। तो कारगिल विजय दिवस क्यों मनाया जाता है? कारगिल युद्ध में जो हमारे जवान, भारत देश के जवान शहीद हुए थे उनके लिए। कारगिल युद्ध जो है भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच हुआ था, ठीक, और ये मनाया जाता है शहीदों, शहीद वीर जवानों के सम्मान हेतु, ठीक। और भारत और पाकिस्तान की सेना के बीच कारगिल युद्ध हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था और यह युद्ध साठ दिन चला था। कितने दिन चला था? साठ दिन यह युद्ध चला था और उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। और इसका अंत कब हुआ था? मतलब इस युद्ध का अंत हुआ था छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को। देखिए कारगिल युद्ध का अंत हुआ था छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को, इसी कारण छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक। छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को कारगिल ए, मतलब कि युद्ध का अंत हुआ था और ये चालू हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक, और छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को अंत हुआ था। तो इक्कीसवीं वर्षगांठ कब मनाई गई कारगिल विजय दिवस की? तो मनाई गई आपका छब्बीस जुलाई, option number B correct answer, छब्बीस जुलाई को मनाई गई, ठीक। अब देखिए भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच कारगिल युद्ध कब लड़ा गया था? तो मैं अभी बताया आपको कब लड़ा गया था, उन्नीस सौ निन्यानवे में। कारगिल युद्ध कब लड़ा गया था? उन्नीस सौ निन्यानवे में, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस राज्य सरकार ने नवीन रोजगार छतरी योजना का शुभारंभ किया? तो किस राज्य सरकार ने नवीन रोजगार छतरी योजना का शुभारंभ किया है? तो वो है Uttar Pradesh, option number A correct answer. Uttar Pradesh सरकार जो है उन्होंने नवीन रोजगार छतरी योजना का शुभारंभ किया है। अब मैं आपको बताता हूँ नवीन रोजगार छतरी योजना के अंतर्गत क्या होगा। देखिए नवीन रोजगार छतरी योजना जो है उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति के गरीबों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए उत्तर प्रदेश की जो सरकार है उन्होंने अनुसूचित जाति मतलब एसटी, ठीक ना, अनुसूचित जाति एसटी गरीबों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए इस योजना की शुरुआत किया है और इसके तहत छत्तीस हजार लोगों को रोजगार दिया जाएगा। जो नवीन रोजगार छतरी योजना है इसके तहत छत्तीस हजार लोगों को रोजगार दिया जाएगा, ठीक। तो यह है नवीन रोजगार छतरी योजना, इसका शुभारंभ किसने किया है आपका? उत्तर प्रदेश, ठीक। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए If it bleeds, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक जो है, ठीक ना, हाल ही में एक पुस्तक प्रकाशित हुआ है if it bleeds, if it bleeds, इसके लेखक कौन है? तो if it bleeds के लेखक हैं स्टीफन किंग। कौन है? Stephen King. हाल ही में जो पुस्तक प्रकाशित हुआ है if it bleeds, इसके लेखक हैं स्टीफन किंग। ठीक, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? गोल्डन वर्डिंग हाल ही के दिनों में सुर्खियों में रही, ठीक ना, वह है गोल्डन वर्डविंग। ठीक, गोल्डन वर्डविंग हाल ही के दिनों में सुर्खियों में रही वह है। तो गोल्डन वर्डविंग क्या है? तो मैं आपको बताता हूँ। गोल्डन गोल्डन वर्डविंग किसका नाम है? तितली का नाम है। एक तितली का नाम है गोल्डन वर्डविंग। ठीक, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। देखिए, यह भारत की सबसे बड़ी तितली है गोल्डन वर्ड विंग। याद रखिएगा, गोल्डन वर्ड विंग भारत की सबसे बड़ी तितली है। इसके पंखों की लंबाई है एक सौ चौरानवे मिलीमीटर। इसके पंखों की लंबाई यहाँ मिट गया है, ठीक ना, अच्छे से दिख नहीं रहा। इसके पंखों की लंबाई है एक सौ चौरानवे मिलीमीटर। ठीक, और ये कीट वर्ग में आती है। कौन से वर्ग में आती है? कीट वर्ग में आती है। ठीक, कीट वर्ग में आती है और आर्थ्रोपोडा संघ की सदस्य है। कीट वर्ग में आती है और आर्थ्रोपोडा संघ की सदस्य है। इसके पंखों की लंबाई एक सौ चौरानवे मिलीमीटर है और यह भारत की सबसे बड़ी तितली है। और आपके लिए क्वेश्चन है कि इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, उसको आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं। ठीक, अब देखिए कौन है गोल्डन वर्ड विंग? तो एक तितली है, मैंने आपको बताया तितली है। ठीक, तितली का एक नाम है जो भारत की सबसे बड़ी तितली है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वान कर्मठ, नेक्स्ट क्वेश्चन, वान कर्मठ पुरस्कार 2020 से किस भारतीय को सम्मानित किया गया? तो वान कर्मठ पुरस्कार जो 2020 से उससे सम्मानित किया गया K Sivan, option number C K Sivan ji को। के सिवन जी को वान कर्मठ पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। ठीक, तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए, हाल ही में इनमें से किसके द्वारा प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया गया है? हाल ही में इनमें से किसके द्वारा प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया गया है? तो सोनू सूद, सोनू सूद जो है, ठीक ना, सोनू सूद के द्वारा, सोनू सूद के द्वारा प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सोनू सूद के द्वारा। और प्रवासी रोजगार, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक ना। प्रवासी रोजगार ऐप का उद्देश्य क्या है कि प्रवासी श्रमिक जो है, ठीक ना, प्रवासी श्रमिक जो जाते हैं उनके लिए रोजगार के अवसर अवसर प्रदान करना इस ऐप का उद्देश्य है। ठीक, प्रवासी श्रमिकों के लिए अवसर, रोजगार के अवसर प्रदान करना। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फुटबॉल खिलाड़ी ने, इनमें से किस फुटबॉल खिलाड़ी ने Spanish football league La Liga में रिकॉर्ड सातवीं बार सबसे अधिक गोल करने के लिए गोल्डन बूट हासिल किया? तो किसने सातवीं बार सबसे अधिक गोल करने के लिए गोल्डन बूट हासिल किया है? तो उनका नाम है Lionel Messi. Lionel Messi option number B जो है, इन्होंने सातवीं बार, ठीक ना, सबसे ज्यादा गोल फुटबॉल लीग में सबसे ज्यादा गोल मारने का गोल्डन बूट हासिल किया है। ठीक, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, फुटबॉल लीग ला लीगा का खिताब किसने जीता? तो मैं आपको बता दूं कि फुटबॉल लीग जो 2020 से इक्कीस में हुआ, स्पेनिश फुटबॉल लीग, ठीक ना, उसमें ला लीगा का खिताब जीता है रियल मैड्रिड। किसने जीता है?
रियल मैड्रिड, रियल मैड्रिड ने ला लीगा का खिताब जीता है 2020-21 में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ द्वारा जारी विश्व रैंकिंग में बावन किलोग्राम भारत वर्ग में किस भारतीय पुरुष मुक्केबाज ने पहला स्थान प्रारंभ किया, प्राप्त किया है? तो जो बावन किलोग्राम भारत वर्ग में किस भारतीय पुरुष मुक्केबाज ने पहला स्थान प्राप्त किया है विश्व रैंकिंग में, तो वे हैं अमित पंघाल। कौन है? Amit Panghal. Option number D आपका करेक्ट आंसर है, अमित पंघाल। अमित पंघाल जो है, ठीक ना, वे मतलब विश्व रैंकिंग में पुरुष मुक्केबाज में पहला स्थान प्राप्त किया है, ठीक, अमित पंघाल। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीसीजीआई ने स्वदेश विकसित न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट टीका, टीके का नाम है, क्या नाम है? न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट टीके को बेचने हेतु मंजूरी, ठीक ना, प्रदान की। यह टीका किस रोग के उपचार के लिए से संबंधित है? तो यह टीका किस रोग के उपचार से संबंधित है? निमोनिया से संबंधित है। किस रोग के उपचार से संबंधित है? निमोनिया के उपचार से संबंधित है। मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। देखिए डीसीजीआई का फुल फॉर्म होता है दुर्ग drug sorry drug controller general of India. क्या होता है डीसीजीआई का full form? Drug controller, drug controller, ठीक ना, drug controller general of India. और जो हमारा ये टीका है, टीके का क्या नाम है? देखिए न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट। तो ये जो टीका है, इस यह टीका पाँच साल की उम्र तक के शिशुओं में होने वाली निमोनिया रोग, रोग की रोकथाम के लिए है, ठीक। पाँच साल तक के शिशुओं को जो टीका दिया जाता है, ठीक ना, उसमें वो टीका क्यों दिया जाता है? निमोनिया रोग की रोकथाम के लिए, तो उस टीके का वो नाम है, ठीक। वो उससे क्या होता है कि वो बाल मृत्यु दर को कम करता है। क्या करता है? बाल मृत्यु दर को कम करता है, मतलब बालकों शिशुओं की मृत्यु कम होती है। और पहले इस टीके को क्या किया जाता था? बाहर से मंगाया जाता था। पहले इस टीके को बाहर से मंगाया जाता था, ठीक ना, बाहर से आयात किया जाता था, मतलब इंपोर्ट किया जाता था। लेकिन ये जो टीका है, ठीक ना, ये न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड टीके को ए, जो टीका है उसको अब स्वदेश मतलब हमारे देश में ही बनाया जाता है, ठीक। और उसको कहाँ से बनाया जाता है? तो देखिए उसका निर्माण किसने किया है अभी? सीरम संस्थान, सीरम इंस्टीट्यूट जो है, सीरम इंस्टीट्यूट, ठीक ना, सीरम संस्थान ने इसका निर्माण किया है, इस टीके का निर्माण किया है सीरम इंस्टीट्यूट ने, सीरम इंस्टीट्यूट ने इस टीके का निर्माण किया है। तो देखिए किस रोग की रोकथाम के लिए है न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट टीका? तो है आपके निमोनिया रोग की रोकथाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निमोनिया के उपचार के हेतु, ठीक ना, पहली स्वदेशी वैक्सीन, ये कौन सा वैक्सीन है? मैंने आपको बताया स्वदेशी वैक्सीन। न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट का निर्माण किसने किया? तो किसने किया? सीरम संस्थान। मैंने आपको बताया सीरम संस्थान, option number D correct answer. Serum संस्थान ने, सीरम संस्थान ने निमोनिया के उपचार में हेतु पहली स्वदेशी वैक्सीन न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड कंजुगेट का निर्माण किया।
ठीक, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रही corona vaccine A Z D twelve twenty two किसके द्वारा विकसित की जा रही है? तो ये बता दूं मैं आपको, जुलाई का है, ठीक ना। तो किसके द्वारा विकसित की जा रही है? तो वह है Oxford university, Oxford university. Option number B है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा corona vaccine A Z D twelve twenty two विकसित की जा रही है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारतीय वायुसेना, है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना को पांच अपाचे लड़ाकू विमान किस कंपनी ने डिलीवर किए हैं? भारतीय वायुसेना को पांच अपाचे लड़ाकू विमान किस भारतीय कंपनी ने डिलीवर किए हैं? तो देखिए किसने डिलीवर, मैं आपको पहले बता दूं कि यह है क्या चीज़, ठीक, मतलब क्यों डिलीवर किए हैं। देखिए एक सितंबर 2015 में भारत और अमेरिका के बीच एक डील हुई थी, ठीक। एक सितंबर 2015 में भारत और अमेरिका के बीच एक डील हुई थी। उस डील में क्या बोला गया था, तीन बिलियन डॉलर की डील हुई थी। वो डील कि, कितने के लिए हुई थी, तीन बिलियन डॉलर के लिए डील हुई थी, ठीक, तीन बिलियन डॉलर के लिए डील हुई थी। इस डील में अमेरिकी कंपनी बोइंग के द्वारा भारत को, ठीक ना, भारत को, यहाँ पर नहीं होगा, पर गलत लिखा गया है, ठीक, ये नहीं होगा। इस डील में अमेरिकी कंपनी बोइंग के द्वारा भारत को 22 अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर वो 15 चिनूक हेवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर प्रदान करना था। इस डील में जो था अमेरिकी कंपनी बोइंग है उसको भारत को 22 अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर और 15 चिनूक हेवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर प्रदान करना था, ठीक। और हाल ही में 10 जुलाई को पांच अपाचे पांच अपाचे लड़ाकू विमान बोइंग कंपनी ने भारत को दिए हैं। अभी वर्तमान में मतलब 10 जुलाई को पांच अपाचे लड़ाकू विमान सौंपे हैं, ठीक ना। और पहले ये जो पहले है, ठीक ना, पहले दे चुका है सत्रह हेलीकॉप्टर पहले सौंप चुका है, ठीक ना। लड़ाकू विमान जो है सत्रह पहले सौंप चुका है, पांच अभी दे दिया, टोटल देने थे बाईस, मतलब ये लास्ट था, ठीक ना, लास्ट था। इसने पूरे अपना डील ले को मतलब पूरे डील के हिसाब से इसने बाईस लड़ाकू विमान दे चुके हैं। तो ये एक किसने दिया है आपका, किस कंपनी ने डिलीवर किया है, तो बोइंग कंपनी। किस कंपनी ने डिलीवर किया है, बोइंग कंपनी। ये कहाँ का कंपनी है, अमेरिका का, ठीक, बोइंग कंपनी ने डिलीवर किए हैं। आपका लास्ट क्वेश्चन है, ध्रुवास्त्र क्या है, ठीक, ध्रुवास्त्र क्या है, तो ध्रुवास्त्र एक मिसाइल है। मैं आपको बता दूं ध्रुवास्त्र क्या है। ध्रुवास्त्र एक मिसाइल है जिसको अभी मतलब वर्तमान में ही जुलाई में ही उड़ीसा के बालासोर में ए, ए, मतलब तैयार किया गया है, उड़ीसा के बालासोर में तैयार किया गया है। और इसकी जो मारक क्षमता है, इस मिसाइल की जो मारक क्षमता है, ठीक ना, ध्रुवास्त्र मिसाइल है, इसकी मारक क्षमता जो है, इसकी मारक क्षमता है सात किलोमीटर। ध्रुवास्त्र मिसाइल है, इसकी मारक क्षमता है मारक क्षमता है सात किलोमीटर। और भारतीय वायुसेना के ध्रुव मिसाइल से इसकी तुलना की गई है, ठीक। तो ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो ये, ये सारे हैं जुलाई के मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स पार्ट 1 इसका है, ठीक ना। इसका पार्ट 2 भी मैं आगे अपलोड करूंगा। तो दो पार्ट में मैं आपको जुलाई के सारे करंट अफेयर्स कराऊंगा भारत के, ठीक। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो यदि पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।